Hello dear friends, welcome to knowledge review classes. आज हम बात करने वाले हैं एक नई वैकेंसी के बारे में जो आई है 2024 की। इतनी अच्छी वैकेंसी है जिसमें आप सभी को मौका मिल सकता है। इस वैकेंसी को हम डिटेल से देखेंगे। सबसे पहले बात करूं, अगर प्राइमरी टीचर की बात करूं या अपर प्राइमरी टीचर की, ठीक है, इसमें वैकेंसी आई है जिसका हम डिटेल से एनालिसिस करेंगे और कौन लोग एलिजिबल होंगे, कैसे अप्लाई करना है, एग्जाम कब होगा, ये सारी डिटेल इस वीडियो में हम देखेंगे। और जो लोग पहली बार इस चैनल पर जुड़ रहे हैं या फिर पहली बार टीचर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको मैं बता दूं कि देखिए, प्राइमरी को बोलते हैं एक से पाँच, एक से पाँच को हम प्राइमरी बोलते हैं, ठीक। और एक उसके बाद छः से आठ को हम क्या बोलते हैं, जूनियर बोलते हैं। जूनियर को हम अपर प्राइमरी स्कूल बोलते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब हम बात करने वाले हैं टॉपिक्स के बारे में कि आपका जो एग्ज़ाम कब होगा, सिलेबस क्या होगा, ये सारी चीज़ें आगे हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले जो इम्पोर्टेंट है, वैकेंसी कहाँ आई है, ये जानना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और वीडियो को पूरा देखिएगा तभी समझ में आएगा, क्योंकि आप लोग करते क्या है, आधे बीच में ही कमेंट कर देते हैं। वीडियो को एक मिनट या डेढ़ मिनट देखते हैं, उसके बाद कमेंट कर देते हैं कि सर वैकेंसी कहाँ आई है। जब तक आप पूरी वीडियो देखेंगे नहीं, समझ में नहीं आएगा। तो थोड़ा अच्छा मुझे भी नहीं लगता कि बच्चे पूरा वीडियो देखते रहिए, पहले ही कमेंट कर देते हैं, तो रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं हो पाता कि जो चीज़ें हम ऑलरेडी बता दी हैं वीडियो में उसी को आप पूछेंगे तो सही नहीं लगेगा ना मुझे भी। चलिए अब हम बात करते हैं, देखिए यूटी एडमिनिस्ट्रेशन, अब दादर नगर हवेली दमन दीव, ठीक, स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड की बात किया जा रहा है। यहाँ पर छः तारीख का नोटिस है जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें कौन कौन सी वैकेंसी है मैंने बता दिया कि जूनियर की है और प्राइमरी की वैकेंसी। यहाँ पर देखिए group B non gazetted non ministerial post है और यहाँ पर देखिए टोटल वैकेंसीज यहाँ पर 112 दिख रही हैं और जिसमें से ओबीसी में कितनी है, एससी में देखिए यहाँ ओबीसी में दिख रहा है, जनरल में अंठावन दिख रहा है, एससी में 16 दिख रहा है, एसटी में 8 दिख रहा है। और पे स्केल देखिए दिखा रहा है यहाँ पर तिरानवे सौ से लेके और चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस जीपी प्लस बयालीस सौ ग्रेड पे की बात करा है, ठीक है। एज पर सिक्स लेवल और सेवन लेवल की बात किया जा रहा है, सेवन्थ पेमेंट्स की बात किया जा रहा है, तो बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है और काफ़ी अच्छी जॉब है। इसमें हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले बताओ, सीनियर सेकेंडरी की बात किया जा रहा है, यानी आपके पास सीनियर सेकेंडरी है, अगर आपने ट्वेल्थ किया है, डिप्लोमा किया, एटलीस्ट टू या पचास परसेंट मार्क्स साथ आपके एकेडमी कम से कम पचास परसेंट होने चाहिए और दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री यानी डीएलएड किया है तो आप एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। दूसरी चीज़, अगर आपने ट्वेल्थ किया है, दूसरी डिप्लोमा किया है तो एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। दूसरी बात किया जाए, अगर आपका ट्वेल्थ पैंतालीस परसेंट मार्क के साथ हुआ है, साथ में दो साल का डिप्लोमा है एनसीटी के द्वारा, ठीक है, तो भी एलिजिबल है आप। और अगली चीज़ इसमें क्या बोली जा रही है, सीनियर सेकेंडरी और उसके साथ आपने डिप्लोमा के चार साल का bachelor of education elementary education BElEd किया है तो भी आप एलिजिबल है। याद रखिएगा जो बीएलएड वाले हैं वो लोग भी एलिजिबल होंगे, बस शर्तें क्या है, पचास परसेंट के साथ आपका सीनियर सेकेंडरी होना चाहिए, ट्वेल्थ होना चाहिए, उसके बाद चार साल का बीएलएड होना चाहिए, ठीक। अब स्पेशल की बात किया जा रहा है, स्पेशल एजुकेशन की, अगर आपने कम से कम पचास परसेंट एकेडमिक में होने चाहिए ट्वेल्थ में, उसके साथ दो साल का diploma in education special education में होना चाहिए। उसके साथ आपका टेट पास होना चाहिए। टेट वो भी अगर आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, देखिए अगर मैं बात करूँ एक से पाँच के लिए तो टेट होना चाहिए। टेट कौन सा पास होना चाहिए, टेट फर्स्ट पेपर पास होना चाहिए। अगर सीटेट फर्स्ट पेपर पास है तो भी एलिजिबल हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं किसके लिए, छः से आठ की बात करें। छः से आठ में पढ़ाना तो ऑब्वियस सी बात है ग्रेजुएशन मांगेगा, चाहे बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, उसके साथ दो साल का आपका एलिमेंट्री एजुकेशन जो भी है, ठीक है, डिप्लोमा है तो आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। अदरवाइज बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, पचास परसेंट। देखिए एकेडमिक में पचास परसेंट, ठीक है, एकेडमिक में कम से कम पचास परसेंट आपके होने चाहिए, क्योंकि पचास परसेंट नहीं हो गए तो फिर सिलेक्शन के चांस कम है, क्योंकि ये क्राइटेरिया होती है पचास परसेंट कम से कम, कहीं कहीं पैंतालीस होगा तो वो भी मैं मेंशन कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए B A, B A, B S C, B com पैंतालीस परसेंट के साथ एक साल का बैचलर डिग्री होना चाहिए, आपका बी एड होना चाहिए according to N C T rule के अनुसार, तो है तब भी चलेगा। और, और भी चीज़ें वैकेंसियाँ दी है, देखिए इसमें टेट पास होना चाहिए, वो भी कौन सा सेकंड पेपर की बात किया जा रहा है। अब हम बात कर लेते हैं, देखिए एज क्राइटेरिया की बात करूँ, देखो इसमें बोला गया है कि तीस साल से ज़्यादा की एज नहीं होनी चाहिए, जिनका तीस साल नहीं हुआ है वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई करिएगा, ठीक है, जिसका तीस साल नहीं है वही अप्लाई करिएगा, अदरवाइज बाकी लोग अप्लाई कर देंगे तीस से ज़्यादा तो प्रॉब्लम होगी। बाकी जो एज क्राइटेरिया है, मतलब एज रिलैक्सेशन अगर जिसको मिलना है, चाहे ओबीसी हो, एससी हो, एसटी कैटेगरी, वो अपना देख लीजिएगा, उस पर एज करेक्शन, एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज और रिजर्वेशन की बात किया जाए। देखिए अपर की बात किया जाए तो इकतीस प्राइमरी स्कूल की बात किया जाए, प्राइमरी स्कूल मतलब एक से पाँच की बात किया, इकतीस वैकेंसी, टोटल कितनी हुई अंठावन वैकेंसी है। अगर हम अपर प्राइमरी स्कूल टीचर की बात किया जाए, जिसमें साइंस का भी होगा, मैथ का भी होगा, लैंग्वेज का होगा, सोशल स्टडीज़ सब्जेक्ट वाइज होता है ना, तो देखिए साइंस और मैथ की टोटल वैकेंसी अगर मिला दिया जाए तो इकतीस है, और लैंग्वेज की बात किया जाए बारह है, और सोशल, सोशल स्टडीज़ की बात किया जाए एस एस टी की तो ग्यारह है, टोटल एक सौ बारह वैकेंसी है, ठीक है, एक सौ बारह वैकेंसी है। और इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक। और यहाँ पर देखिए और कुछ चीज़ें अगर इसमें मेंशन होगी तो जिसको मैं यहाँ पर आपको बता दूंगा। देखिए यहाँ पर डिटेल क्वालिफिकेशन के बाद दिया, देखिए मैंने क्या बताया, अगर प्राइमरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो टेट पेपर वन पास होना चाहिए, अपर प्राइमरी के लिए टेट पेपर सेकंड पास होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ होनी चाहिए आपके पास, ठीक। और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपके सामने दिख रहा है। दूसरी चीज़ मैं बता दूं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं, देखिए अगर आप चाहते हैं कि ये नोटिफिकेशन पढ़े तो आपको टेलीग्राम पे ये अपलोडेड मिल जाएगा, मेरे टेलीग्राम चैनल पर चले जाइएगा। करना क्या है, चैनल के मेरे इस यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन में जाएगा, वहाँ टेलीग्राम का लिंक दिया है। मैं इसलिए बताता हूँ कि ताकि आप कोई और चैनल ना ज्वाइन कर लें जिससे आपको प्रॉब्लम हो, ठीक है, फेक ना हो, इसीलिए बोलता हूँ कि इस चैनल के माध्यम से लिंक जो दिया होता है उसी को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर ये पूरी अपडेटेड है और आप किस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं, आपकी क्वालिफिकेशन अगर मैंने नहीं बताया है तो उस पीडीएफ में आप देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। अब हम बात करते हैं in case candidate applied for, अगर आप अपर प्राइमरी टीचर यानी जूनियर में अप्लाई करना चाहते हैं तो मैथ साइंस सब्जेक्ट से कम से कम बीएससी में आपका मैथ साइंस या अलाइंड सब्जेक्ट होना चाहिए। अगर आप candidate apply upper primary teacher के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, छः से आठ के लिए, तो आप सोशल साइंस हो, इन सब्जेक्ट से किसी में से बीए आपने किया हो, सोशल साइंस या अलाइड इन सब किसी भी सब्जेक्ट से की हो तो आप एलिजिबल है। अगर लैंग्वेज की बात करें, लैंग्वेज सब्जेक्ट की बात किया जाए, गुजराती और इंग्लिश इनमें से कोई है तो भी एलिजिबल हो पाएंगे अप्लाई करने। देखिए इसमें ऑनलाइन एग्जाम होगा, पहली चीज़ बता दूं, इसमें ऑनलाइन एग्जाम होगा, ध्यान सुनिएगा, छठवां पॉइंट में लिखा है इसमें एग्जाम ऑनलाइन होगा, ठीक है, बाइलिंगुअल होगा। बाइलिंगुअल मीडियम का मतलब होता है, ध्यान से सुनिएगा, इसमें इंग्लिश और गुजराती दो लैंग्वेज होगा बाइलिंगुअल में, ठीक है। अगर आप गुजरात के हैं तो ऑब्वियस सी बात है गुजराती लैंग्वेज समझ पाएंगे और इंग्लिश। चलिए ये चीज़ तो समझ में आ गई। अब हम बात कर लेते हैं, एप्लीकेशन आपको ऑनलाइन भरना है, पेमेंट भी ऑनलाइन करना है, एग्जाम जब होगा पता चल जाएगा, ठीक है। और कट ऑफ की बात किया जाए, देखिए मेरिट लिस्ट जैसे तैयार हुई, जैसे देखिए सौ marks of written, hundred mark written marks जो सौ नंबर का होगा, जिसमें से आपको तैंतीस परसेंट लाना होगा, यानी तैंतीस परसेंट क्वालिफाइंग है। अगर तैंतीस परसेंट से कम आता है आपका तो आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। पासिंग क्राइटेरिया क्या है, तैंतीस परसेंट। और इसमें देखिए वन बाई फोर्थ, ठीक है, वन बाई, हाँ, one by fourth, one by fourth यानी zero point two five marks negative है, याद रखिएगा। अगर आप क्वेश्चन गलत करते हैं तो, अगर मान लें एक क्वेश्चन आपने सही किया, एक क्वेश्चन गलत किया, ध्यान सुनिएगा, एक क्वेश्चन सही किया, एक क्वेश्चन गलत किया, तो ये एक क्वेश्चन का एक नंबर मिला, इस क्वेश्चन का आपका कितना कटा इसका, देखिए एक ये नंबर, यानी इसमें से तो टोटल अगर देखा जाए तो नंबर दो हो रहे हैं, लेकिन आपने गलत कर दिया तो एक माइनस हो गया, बचा एक नंबर। ये एक नंबर जो बचा है इसमें से ये zero point seven two five खत्म हो जाएगा, बचेगा कितना, इतना नंबर आपको मिलेगा। समझ गए नेगेटिव मार्किंग का मतलब। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान से देखिए, जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो ध्यान से। सेंटर की बात देखा जाए, सेंटर जब भरेंगे तो आप खुद ही समझ में आएगा सेंटर ये कहाँ देंगे, क्योंकि दादरा नगर और दीव की, दमन दीव की वैकेंसी है तो ऑब्वियस सी बात है सेंटर वहाँ तो देंगे ही देंगे। और देखिए एलिजिबिलिटी के बारे में इन्होंने नहीं बोला है कहीं कि केवल वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जो गुजरात के हों या दमन दीव के, ऐसा कहीं भी कुछ बोला नहीं गया है। तो अपर जो अदर स्टेट वाले हैं वो अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पर फ़ी जो दिया है यहाँ पर दो सौ रुपये होंगे किसके लिए, एप्लीकेशन फ़ी जो नॉन रिफंडेबल होंगे। अगर S C S T category में है तो सौ रुपये आपको देना होगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूं आपको, सिलेबस की अगर बात है, सिलेबस कहाँ से मिलेगा आपको, सिलेबस देखिए Daman dot N I C dot in, इस, इस पर जाकर आप सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। दमन डॉट, ध्यान सुनिएगा, Daman dot N I C dot in पर सिलेबस, यहाँ पर जाके सिलेबस अपना डाउनलोड कर लीजिएगा सब्जेक्ट्स का, उसके बाद ही प्रिपरेशन स्टार्ट करिएगा, क्योंकि जब तक सिलेबस आपके पास नहीं होगा तो आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो समझ में नहीं आएगा। ये चीज़ें थी जिसके बारे में हमने आपको बताया। और अगर कोई डाउट होता है, देखिए अभी बहुत सारे कैंडिडेट को ये भी डाउट होगा कि सर अदर स्टेट वाले अलाउ नहीं है, तो देखिए भाई ये नंबर है टोल फ्री नंबर, दस से छः के बीच आप बात कर सकते हैं, डेढ़ से दो के बीच लंच आवर होता है, उस समय कॉल मत करिएगा। आप कोशिश करिए कि दस से छः के बीच बारह बजे तक, साढ़े बारह से एक बजे तक आप कॉल करके बात कर लीजिएगा, ठीक है। कोई भी आपके डाउट्स हो, एप्लीकेशन से रिलेटेड हो या फिर कोई और, ये चीज़ें हैं जिसके बारे में हमने बता दिया। ये थी वैकेंसी दमन दीव और दादरा नगर हवेली की, जिसमें प्राइमरी और अपर प्राइमरी टीचर की वैकेंसी थी। अब इसके बाद एक वैकेंसी और आई है जो पीजीटी की है, ठीक है, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। फिलहाल जो वैकेंसी थी आपको मैंने बता दिया, इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। देखिए एक चीज़ मैं बता दूं आप सभी को कि बच्चे सोच रहे हैं कि अरे यार उतना दूर कौन जाएगा देने के लिए एग्ज़ाम। देखिए एग्ज़ाम दीजिए, समझ रहे हैं ना, घूमने का मौका भी मिल जाएगा, एटलीस्ट आप जा पाएंगे, घूम पाएंगे उस एरिया में और चीज़ों को जानेंगे। देखिए एक जगह बैठे बैठे एक मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है, अगर मैं बोलूँ तो आपको अगर मौका मिल रहा है तो जाइए, उससे आपसे दो फायदे, दो फायदे आपका मूड फ्रेश होगा और सबसे बड़ी बात एग्ज़ाम में बैठेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या लेवल है। अगर जो लोग अभी पहली बार दे रहे हैं उनको मैं बोल रहा हूँ। बाकी आपकी मर्जी, और वीडियो कैसा लगा, कोई डाउट हो तो कमेंट्स करिएगा। प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ कि पूरा वीडियो देखिएगा, क्योंकि आज के डेट में कोई भी चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होता। क्योंकि मैं अगर वैकेंसी खोज के ला रहा हूँ तो भाई इसमें मेहनत करना पड़ता है, कंटेंट बनाना पड़ता है, क्या बोलना है, कैसे बोलना है, ये सारी चीज़ें हमें मेंशन करनी होती है। तो इस सभी को देखते हुए आपको भाई एक लाइक तो बनता है, लाइक करिए आप, अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, हो सकता है कोई दोस्त हो। कमेंट्स तो ज़रूर करिएगा। अब आपके कमेंट्स में कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और सब्सक्राइब तो करना मत ही भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्रिप्शन आप जब करते हैं तो अभी हमें लगता है कि हाँ बच्चे पसंद कर रहे हैं वीडियो को, तो इसीलिए वीडियो बनाने का मन भी करता है। तो बाकी आपके ऊपर चॉइस है, आपकी क्या राय है, कैसे है, वो डिपेंड करेगा आप पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और दूसरों की सहायता करते रहिए। धन्यवाद।